आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे tata power स्टॉक के बारे में और इसके साथ ही डिस्कस करेंगे N A I C L stock के बारे में, जिसके ट्रेंड काफ़ी पॉजिटिव दिख रहे हैं। तो सबसे पहले tata power स्टॉक को देखेंगे। यहाँ आप देखें कि tata power के स्टॉक में जो टेक्निकली ट्रेंड दिख रहा है वो अभी भी जो ट्रेंड है वो कंसोलिडेट फॉर्म में ही है, जबकि बहुत सारे ब्रेकिंग न्यूज़ दिखे हैं। पहला देखेंगे कि जो इसके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रोथ है वो कंटिन्यूस दिख रहा है और आगे भी दिखेगा, जिसको लेकर के एक एडिटोरियल आते हुए दिखा है कि Tata Power is evolving into a power solution provider, what exactly does that means. यानी कि जो छोटे गांव कस्बे सभी जगह देखेंगे जिस प्रकार से पावर सॉल्यूशन के रूप में tata power उभरते हुए दिखा है, जिसको लेकर के ये एडिटोरियल है, इसके काफ़ी अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही देखेंगे दिल्ली के जो इंडियन आर्मी कंटो कंटोनमेंट है वहाँ से देखेंगे कि इस कंपनी को ईवी चार्जिंग पॉइंट्स के लिए कोलैबोरेशन होते हुए दिखा है। और इसके साथ ही जो आगे न्यूज़, बहुत सारे न्यूज़ भी हमने देखे, यहाँ उसके बाद भी देखेंगे कि स्टॉक एक कंसोलिडेट जोन में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। डिलीवरी अभी भी बेहतर दिख रही है, लेकिन जो एक्सपेक्टेड ट्रेंड है वो अभी भी अनफॉर्चुनेटली नहीं दिख रहे हैं। और कंटिन्यूस हमने कहा जब तक ये स्टॉक इस रेंज को ब्रेक डाउन या फिर ब्रेकआउट नहीं करती है, ये इसी जोन में जाएगा। तो डेरिवेटिव्स ट्रेडर हैं तो ऊपर और नीचे के कॉल को सेल कर सकते हैं, जिसके कारण आपको जो प्रीमियम है वो मिलता चला जाएगा। और इस समय काफ़ी ह्यूजली क्वांटिटी में बाइंग करने से बचे। हमने कहा भी था कि 234 तक के लेवल्स दिख सकते हैं, तो काफ़ी रिस्क रिवार्ड मुझे इस समय फेवरेबल नहीं लगता है। यहाँ देखेंगे N I A C L New India Insurance को हमने ऑलरेडी टू मंथ पहले रिकमेंड करा था, जब स्टॉक का प्राइस 88 हुआ करता था। मेरा टारगेट 110 तक का था। ये पेड ग्रुप के कॉल है, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो जुड़ सकते हैं। साथ में ही मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को भी फॉलो करेंगे, जहां रेगुलर अपडेट्स मार्केट के आउटलुक को आपको आता है। यहाँ विथ वॉल्यूम ब्रेकआउट दिखा है, अगर ये स्टॉक 120 के लेवल को अभी भी ब्रेकआउट करता है तो यहाँ 145, 150 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। और चूंकि इस समय देखेंगे तो बजट आनी है और बजट से पहले ऐसे स्टॉक्स जो पीएसयू है और ये सब स्टॉक में ट्रेंड दिखता है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है।